अब दोस्तों कैसालोक मेरा नों मेर रौजखान आप देखें डिया टेकव्त दोस्तों इतने सारे फोन लॉइंच हो रहे हिगे हम सब सारे टिनसेन दोस्तों ऐसी ऐसी आफ़र भी चल रहे है कि क्या बता है तो सारween कुछ बताएं दोस्तों वीडियो में तो वीडियो में बने रही है तो पहले बात करते हैं दोस्तों आप लोगों को पता है कि बहुत सारे साइंटेप्स नासा वगारा यह सारे जितने है दोस्तों मंगल यह पर अपना जीवन ढूंड रहे हैं मतलब इंसानी जीवन ढूंड रहे हैं दोस्तों लेकिन नासा ने अभी ट्विट किया है कि इसके लिए अभी हम तयार नहीं तो इस तरह की कुछ खबर आ रही है आपको क्या लगता है दोस्तों आप जरूर बताईए चलिए अगली नियूस की तरह बढ़ते हैं तो ऐसा बता जा रहा है कि इंड्राइट ट्रेन में दोस्तों इन विल्ड यूटूब और यूटूब मूजिक आने वाला है तो आपको अगर मिला की नहीं पर परिक्शन चल रहा है वो लोग ट्रेनिंग कर रहे है कि अंतरिक्ष में जाएंगे तो किस तरह रहेंगे खिस तरह सर्वाइब करेंगे दोस्तों वहाँ पर काम हो रहा है आपको क्या लगता आप जरूर बताईए और आप इस हैया या नहीं वो भी जरूर को पता है तो वही बात मैं फिर से जहरा हूंगे दोस्तों Call of Duty Play Store or iOS में दोस्तों आ गिया है अगर आप इस्टाल करना जाते हैं तो करिए खेलिए बहुत ही धागड़ गेम है दोस्तों इसमें मैंने एक बहुत ही पहले वीडियो बनाया था दोस्तों उस वक्त मैंने कहीं इधर उधर तिग हम अब लगा के कर सकते हैं डॉनलोड और यह चलेगा 100% मेरी गाडरेंटी है आपको देखना है दोस्तों वह वीडियो तो काड में अवलेवल है वीडियो खतम होते ही आप देख सकते हैं दोस्तों अगली नियूस भी बहुत ही कमाल के ऐसा बताया जा रहा है कि 15 माहीने बा तीन बार अपडेट और रेडि वो लोग दे चुक है आज फिर वो लोग पुश किये हैं दोस्तों तो इस तरह की कुछ खबर आ रही है सेंक्रोनाइजेशन वगेरा में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा और गेम खेलने में भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा त इस तरह की कुछ खबर आ रही है आपके पास है अपडेट किये कि नहीं जरूर बते तो वो दोस्तों एच्पी की तरफ से आ रहा है एच्पी का इसपेक्टर दोस्तों लॉंच हो गिया है एक्स 360 की नाम से यह जो लैप्टॉप है दोस्तों पूरा ही फोल्ड हो जागा इस इसे भी खरीज सकते हैं अभी आमेजन वगरा में यह अब लेवल है चलिए दोस्तों बात करते हैं बहुत बड़े धमागे की तो जियो फोन की तरफ से आ रहे है इसा बदाय जा रहा है जो पंद्रह सोगल है उसका जियो फोन है दोस्तों उसकी प्राइस जो हो गई है 699 त साथ आता है दोस्तों Helio P22 का प्रोसेसर है इसमें 4GB RAM Android 5 के साथ आएगा दोस्तों बहुत सारी स्पेसिफिकेशन वगरा लीक हो गई है जब यह आएगा तो इसकी सारी डिटेल देंगे कि ट्रिपल कैमरा पे होगा यह क्या होगा लेकिन पंच होल कंफर्म है चलिए दोस्तो Macro Max भी आई गिया है दोस्तों कहीं ना कहीं से Macro Max ने अपना फोन लॉंच किया है आई वन नूट यह जो फोन है दोस्तों बहुत ही अच्छा है डोल रियर कैमरा पे आता वाटर डिस्पले के साथ आता है 3950 मिलियंपेर की वैटरियर जो है यही अभी 30 स्पेसिफिकेशन मि दोस्तों 16 Megapixer का रियर कैमरा है इसमें दोस्तों ऐसा बता जा रहा है Helio P22 का इसमें प्रोसेसर दिया गया है तेरा प्लस दो का रियर कैमरा है और दोस्तों 4000 मिलियंपेर के बैटरी अंड्रॉइट पाई के साथ आता है देखिए यह फोन किस तरह है वैसा इसकी प्राइस तो खाफी ठीक ठाक है लेकिन दोस्तों इसके बजेट में और भी फोन आपको मिल रहा है उसके बारे में लाश्ट में बतांगा चलिए दोस्तों बात करता है वीवो आईकू लाइट की दोस्तों आईकू यह वीवो का बच्चे ही है इसको बोल सकते हैं ऐसा बता जा रहा ह आईकू लेट जो है दोस्तों उसमें 37 वार्ट का फार्स चार्जिंग होने वाला स्नाइप ड्रागन 855 प्लस वाला इसमें चिपसेट हो सकता है कहीं कहीं यह भी बता जा रहा है कि 4500 मिलियंपेर की बैटरी और 40 वार्ट का फार्स चार्जिंग भी देखने को मिल रहा है अ और दोस्तों सौमी तो आपती कर दिया जैसे ही सिल सुरू हुई है दोस्तों कुछ ही मिनट और सिकन और घंटे में दोस्तों ऐसा बता जा रहा है कि 15 लाक से ज्यादा इसके डिवाइस बेचे गया दोस्तों इस तरह की बहुत सारी नियू जा रही है वहीं दोस्तों एक इस तरह का कुछ आया हुआ है देख सकते हैं यह भी टूइट के है तो ऐसा बता जा रहा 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 रेडिमी नोट 8 या नोट 8 प्रो यह भी आ सकता है दोस्तों आपको क्या लगता है लेकिन मनुकुमार जैन ने कुछ ऐसा फोटो कोई खीच के डाल दिया दोस्तों जिसमे मी मिक्स 4 का तो ऐसा बता जा रहा है यह अगले साल आएगा इस साल नहीं आएगा तो यह अंदर की बात है चलिए दोस्तों बात करते हैं यह फोन के लिए मैं रूखा हूं मोटो रिजर यह बहुत ही जल्दी आने वाला है दोस्तों इस तरह की कुछ खबर आ रही है बस इस बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की तो हिलियो पी 60 का प्रोसेसर होगा दोस्तों इसमें 13 8 और 5 का रेर कैमरा होगा 13 मेगा पिक्सल के सिल्फी कैमरा होगा 4000 मिलियम्पेर के बैटरी यूसबी टाइप सी के साथ आएगा जब यह फोन आगा तो इसकी सारी डिटेल यह लिए नहीं होगा दोस्तों जब यह फोल्ड हो जाएगा तो यह और कम 4.7 इंच का हो जाता है दोस्तों ऐसा बता आए जारहा है ट्रिपल रेर कैमरा 16 12 और 12 मेगा पिक्सल का 10 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमरा होने वाला है दोस्तों 1380 मिलियम्पेर की इसमें बैटरी है दोस्ट और जो है यही है जब यह फोन आएगा तो इसकी सारे डिटेल देंगे हमारे हाथ नहीं आने वारा चलिए दोस्तो बात करते हम रियल मी EKS 2 के बारे में तो रियलनी A आने वाला है ऐसा बता आ जा रहा है Snapdragon 855 प्लस वाला विरेंट पर यह आएगा दोस्तों जो OnePlus 7T Pro को भी मात देगा इस तरह की कुछ बात हो रही है आपको क्या लगता आप जरूर बता यह चलिए दोस्तों बात करते हैं अब Oppo A11 की यह दोस्तों ऐसा बता जा रहा है कि चैना में बहुत ही जल्दी लांच होने वाला है 48 मेगा पिक्सल का इसमें कैमरा होने वाला है बैक में ट्रिपल रियर कैमरा फिंगर प्रिंट के साथ दिख रहा है दोस्तों इसकी कुछ स्पैसिफिकेशन भी आई ऐसा बता जा रहा है कि 48 मेगा पिक्सल, 8 मेगा पिक्सल, 2 मेगा पिक्सल का गामरा हो सकता है इस तरह की कुछ खबर आये जो पांच नानोमेटर पर काम करेगा आपको क्या लगता है यह कितना पाश्ट होगा दोस्तों चलिए सोचिए दुनिया कहां से कहां जाएगा चलिए दोस्तों बात करते हैं आप सेल की तो ऐसा बता जा रहा कि वीवो नेक्स तरी 5G यह दोस्तों सेल पर आ चुग पंद्रहसों में भीखते हैं लेकिन अब इसकी जो प्राइज है दोस्तों इसकी सॉंड और बैटरी बैकप बहुत ही अच्छा है अगर आप खरीदना चाहते तो खरीच सकते हैं बहुत ही अच्छा उफर्द है वहीं दोस्तों दिवाली का मीडे सेल चल रहा है हर शाम चार बढ़ते हैं तो वीवो वाई 91 आई 200 और वीवो वाई 12 इसमें भी 1000 का डिस्कॉंट मिल रहा है अगर आप खरीदना चाहते हैं तो खरीच सकते हैं चलिए दोस्तों यह टेक न्यूज दिया ही खतम करते हूं मिद्व वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजा और आपना है आमाना तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजा पैसे नहीं लगते हैं चलिए दोस्तों